हेलो फ्रेंड्स, ये देखो आज मैं फिर से लेकर आई हूँ आपके लिए बहुत ही प्यारे से और बहुत ही सुंदर से बेबी शूज़। तो ये देखिए, ये बहुत ही आसान तरीके से मैंने इन्हें बना बनाया है और बहुत ही सिंपल सी सा डिज़ाइन है। हम इस आप इसे बहुत ही आराम से बना सकती हैं, जिनको नहीं आता है वो भी इसे बना सकती हैं। तो चलिए आज हम इसे बनाना शुरू करते हैं। चलिए तो हम बनाना शुरू करते हैं। तो जिसके लिए देखिए यहाँ पे मैंने ब्लू कलर से यहाँ पे फिफ्टी टू फंदे डाल दिए हैं, यानी कि बावन फंदे। और ये मैंने ग्यारह नंबर सिलाई ली है। बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको बनाना बताऊंगी। तो चलिए हम बुनना शुरू करते हैं। देखिए फंदे डालने के बाद हम यहाँ पे उल्टी उल्टी उल्टा उल्टा बनाएंगे। ये हमारे सॉक्स उल्टे उल्टे ही बनाए जाएंगे दोनों तरफ से। तो फंदे डालने के बाद हम इस तरह से उल्टी उल्टी बुनना शुरू करेंगे। बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे और बहुत ही कम समय में बनकर तैयार हो जाते हैं ये हमारे। तो प्लीज़ अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और comment करके ज़रूर बताएं कि आपको ये बेबी शूज़ या boots कुछ भी कह सकते हैं, आपको कैसे लगे। तो देखिए मैं यहाँ पे फंदे डालने के बाद एक सिलाई बना रही हूँ उल्टी उल्टी। तो ये हम एक सिलाई फंदे डालने के बाद बना चुके हैं।
तो इसी तरह से हम यहाँ पे पाँच सिलाइयाँ बनाएँगे। तो यानी कि एक तरफ की हमारी पाँच सिलाई और दोनों तरफ की हमारी दस सिलाई। तो हमें यहाँ पे पाँच लाइन ये इस तरह की बनानी है। तो चलिए हम बना लेते हैं पाँच लाइन यहाँ पे इस तरह से। ये देखिए फ्रेंड्स, तो ये हमने यहाँ पे पाँच सिलाइयाँ बना ली हैं दोनों तरफ की दस सिलाइयाँ। तो पाँच सिलाई बनाने के बाद देखिए अब हम यहाँ पे ऑरेंज कलर लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए इसे हम ऑरेंज कलर को लगाएंगे। ये हमारी उल्टी साइड है, जिस उल्टी साइड है ये, इस सिलाई पे हमने ये ऑरेंज कलर को लगाया है, तो ये हमारी उल्टी साइड है। तो पूरी सिलाई को हमें ऑरेंज कलर से ही बनाना है। तो चलिए हम बना लेते हैं पूरी सिलाई को। तो देखिए ये हमने एक सिलाई बना ली है। तो ये हमारी उल्टी साइड है और ये हमारी सीधी साइड। तो इधर से भी हम बना लेते हैं ऑरेंज कलर से ही पूरी सिलाई को। तो चलिए हम बना लेते हैं पूरी सिलाई को यहाँ पे इसी तरीके से। तो देखिए ये हमने सीधी तरफ से भी ऑरेंज कलर से एक सिलाई बना दी है। अब हम फिर से उल्टी तरफ है, तो उल्टी तरफ से हम फिर से ब्लू कलर से बनाएंगे। तो पूरी सिलाई को हम ब्लू कलर से बनाएंगे। बहुत ही आसान है बनाने में और बहुत ही सुंदर लगते हैं बेबी को पहनाने के बाद में। तो चलिए हम बना लेते हैं इस सिलाई को भी पूरा इसी तरीके से। तो देखिए ये हमने पूरी सिलाई को बना लिया है ब्लू कलर से। अब देखिए हम सीधी तरफ हैं, तो सीधी तरफ देखिए अब हम ब्लू कलर से ही बनाएंगे। यहाँ पे हमें ब्लू कलर से चार लाइन बनानी है। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए एक दो तीन चार, जिस तरह की ये हमारी चार लाइन है ब्लू कलर की, उसी तरह से हम यहाँ पे बुन लेंगे चार सिलाई। तो चलिए चार सिलाई बनाने के बाद हम फिर से ऑरेंज कलर को लगा देंगे। तो यहाँ पे जिस तरह से हमने ये दो सिलाई ऑरेंज कलर से बनाई है दोनों तरफ की, हमें दो सिलाई चार चार सिलाई ब्लू की बनाने के बाद फिर से दो सिलाई बनानी है। तो चलिए हम इतना बना लेते हैं, फिर आपको बताते हैं कि आगे हमें सॉक्स में क्या करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने यहाँ पे चार सिलाई हम ब्लू की बना ली है। ये देखिए एक दो तीन चार, तो ये हमारी दोनों तरफ की आठ सिलाइयाँ हैं। और ये देखिए दो सिलाई हमने यहाँ पे ऑरेंज कलर की बनाई है। तो दोनों तरफ की हमारी दो सिलाइयाँ और एक तरफ की हमारी एक। तो हमने इतना बना लिया। अब देखिए आगे, तो यहाँ पे हम दोनों वूल को कट कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पे हम बाईस फंदे, ये देखिए बिना बुने हुए इस सिलाई में उतार लेंगे। ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस। तो ये बाईस फंदे हमने बिना बुने, ये देखिए तो ये हमने बाईस फंदे बिना बुने उतार लिए हैं। अब देखिए यहाँ पे हम फिर से ब्लू कलर को लगाएंगे। तो ब्लू कलर से हमें यहाँ पे आठ फंदे बनाने हैं। तो देखिए हमने ब्लू कलर लगा दिया, इससे हम आठ कलर सॉरी आठ फंदे बनाएंगे। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। तो ये हमने आठ फंदे बना लिए ब्लू कलर से। तो ये हमारे दोनों तरफ, इस तरफ भी हमने बाईस फंदे उतारे थे, तो इधर भी हमारे बाईस फंदे हैं। तो दोनों तरफ हमारे बाईस बाईस फंदे हैं। अब देखिए हम यहीं से सिलाई को पलट लेंगे, पहला फंदा हम उतार लेंगे और देखिए ये इस तरह से हम यहाँ पे बनाएंगे। अभी हमने पहला फंदा इधर से उतार कर उल्टा उल्टा बना लिए हैं। अब देखिए हम सीधी तरफ हैं, तो ये हमारी सीधी साइड है। इधर से हम देखिए वूल को पीछे करेंगे और दो फंदों को हम यहाँ पे एक साथ बना लेंगे। देखिए एक और दो, तो दो फंदों को हम इस तरह से यहाँ पे एक साथ बना लिया। अब देखिए हम यहीं से सिलाई को पलट लेंगे। तो यहीं से हमने पलट लिया सिलाई को और पहला फंदा हम उतारेंगे और आगे के फंदों को उल्टा बनाएंगे। तो पहला फंदा हमें हर बार उतारना है, बुनना नहीं है, उतारना है।
तो ये देखिए, ये हमारी उल्टी साइड है, तो इस तरफ से भी हम दो फंदे एक साथ बना लेंगे। इधर हम वूल को अपनी तरफ रहने देंगे और दो फंदे एक साथ बनाएंगे। अब देखिए यहीं से हम सिलाई को पलट लेंगे। ये हमने सिलाई को पलट लिया। अब देखिए इधर से हम पहला फंदा उतारेंगे। पहला फंदा उतारने के बाद फिर हम पीछे से वूल को आगे करेंगे। तो देखिए हमने पीछे से वूल को आगे कर लिया। अब हम सारे फंदों को उल्टा बना लेंगे। तो हमें या ध्यान रखना है, पहला फंदा उतार के वूल को तब आगे करना है। अब देखिए हम फिर से दो फंदे बनाएंगे। तो वूल को यहाँ पे पीछे करेंगे, क्योंकि ये हमारी सीधी साइड है, तो यहाँ पे हम पीछे करेंगे वूल को। तो ये हम दो फंदे एक साथ यहाँ पे बना लेंगे। तो ये बना लिए हमने दो फंदे। अब यहीं से हम सिलाई को पलट लेंगे और पहला फंदा हम उतार लेंगे। आगे के फंदों को भी हम बना लेते हैं। तो इसी तरह से हम दोनों तरफ से दो दो फंदे एक साथ बनाते हुए जा रहे हैं। अब देखिए फिर से हम इधर से दो फंदे एक साथ बनाएंगे। देखिए दो फंदे बना लिए और यहीं से हमने सिलाई को पलट लिया। अब देखिए वूल हमारे पीछे है, तो हमें पहले फंदा उतारना है और उसके बाद हम वूल को आगे करेंगे। तो बना लेते हैं हम आगे के फंदों को भी। तो देखिए एक बार और मैं आपको बताऊंगी। अब देखिए हम फिर से दो फंदे बनाते हैं इधर से, वूल को हम पीछे करेंगे और दो फंदों को एक साथ बना लेंगे। तो यहाँ पे बना लिया। अब हम यहीं से सिलाई को पलट लेंगे। पहला फंदा उतारेंगे और आगे के फंदों को उल्टा बनाएंगे। सिर्फ इतना ध्यान रखना है, दोनों तरफ हमें पहला पहला फंदा उतारना है, बुनना नहीं है। अब देखिए हम इधर से भी दो फंदे एक साथ बना लेते हैं।
तो दो फंदे एक साथ बना लिए, अब हम यहीं से सिलाई को पलट लेंगे। अब देखिए पहला फंदा उतारेंगे और उसके बाद हम वूल को आगे करेंगे और आगे के फंदों को इसी तरह बना लेंगे। तो देखिए हम दोनों तरफ से दो दो फंदे एक साथ बनाते हुए आ रहे हैं, तो हम यहाँ पर बना लेते हैं इतना, या तो हम यहाँ पे आठ फंदे छोड़ेंगे या हम यहाँ पे सॉरी छः फंदे रखेंगे। तो हम इतना बना लेते हैं। तो चलिए मैं आपको बना करके दिखाती हूँ इसे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने दोनों तरफ से छः छः फंदे हमने ऑरेंज कलर के रहने दिए हैं। देखिए दो चार छः, और देखिए इधर भी दो चार छः, तो हम हमारे दोनों तरफ छः छः फंदे रहने दिए हैं। हम यहाँ पे आठ आठ फंदे भी रख सकते हैं, मैंने छः छः फंदे रखे हैं। तो अब देखिए यहाँ पे हम इन ऑरेंज कलर के फंदों को भी ब्लू कलर से बना लेंगे। देखिए सॉरी ये हमारी सीधी साइड है, तो हम वूल को पीछे करेंगे और इधर से हम इस तरह से सीधा सीधा बनाएंगे इन फंदों को। तो देखिए ये हमने ऑरेंज कलर के फंदों को भी बना लिया। अब हम उल्टी तरफ हैं, तो इधर से हम पूरी सिलाई को उल्टा ही बनाएंगे। तो इस सिलाई को हम पूरा बनाएंगे यहाँ तक। तो चलिए मैं यहाँ तक बना लेती हूँ। तो देखिए ये हमने ब्लू कलर के फंदे बना लिए हैं। अब देखिए ये हमारे ऑरेंज कलर के फंदे इधर बचे हैं, तो इन्हें भी हम देखिए ब्लू कलर से बना लेते हैं। देखिए तो ये हमने पूरी सिलाई को यहाँ पे बना लिया है। देखिए अब देखिए हम सीधी तरफ हैं, तो सीधी तरफ से हम यहाँ पे पूरी सिलाई को ब्लू कलर से ही बनाएंगे और एक सिलाई हम इधर से उल्टी बनाते हैं। उसके बाद हम डोरी डालने के लिए जाली बनाएंगे। तो चलिए हम दो सिलाई यहाँ पे बना लेते हैं पहले ब्लू कलर से, उसके बाद हम जाली बनाएंगे। तो देखिए ये हमने उल्टी सिलाई को बना लिया है, यानी कि दो सिलाई हमने बना ली है दोनों तरफ की। अब देखिए यहाँ पे हम डोरी डालने के लिए जाली बनाएंगे। तो पहला फंदा हम उतारेंगे और देखिए हम सिलाई के ऊपर से वूल को यहाँ पे इस तरह से लपेटेंगे, देखिए। और यहाँ पे दो फंदे एक साथ बना लेंगे। बना लिए हमने दो फंदे। अब देखिए फिर से हम इस तरह से लपेटेंगे सिलाई के ऊपर से और फिर से दो फंदे बना लेंगे। तो यानी कि हमारा यहाँ पे दो फंदे बनाते हैं तो एक फंदा हम यहाँ पे कम कर लेते हैं और एक फंदा हम यहाँ पे इस तरह से वूल को लपेटते हुए बढ़ा लेते हैं। तो हमारे फंदे उतने के उतने ही रहेंगे जितने हैं। तो देखिए वूल को इस तरह से हम सिलाई के ऊपर से लपेटेंगे और दो फंदे बना लेंगे। हर बार हमें ऐसे, ऐसा ही बनाना है। सिलाई के ऊपर से वूल को लपेटना है और दो फंदे हमें यहाँ पे बनाने हैं। ये देखिए। तो चलिए हम इस तरह से पूरी सिलाई को बना लेते हैं। तो देखिए हमने पूरी सिलाई को बना लिया है। अब हम उल्टी सिलाई पर हैं। तो देखिए यहाँ पे हम उल्टी सिलाई को उल्टी ही बनाएंगे। पहला फंदा उतार लिया। देखिए इस तरह से ये जो हमारा सिलाई के ऊपर से जो लपेटा फंदा है इसे भी हम यहाँ पे इस तरह से उल्टा ही बनाएंगे। ये देखिए यहाँ से नीचे से सिलाई को डालेंगे और बना लेंगे। ये देखिए इसी तरह से हमें पूरी सिलाई को बनाकर कंप्लीट करना है। तो चलिए हम बना लेते हैं पूरी सिलाई को यहाँ पे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने पूरी सिलाई को बना लिया है। ये हमारी यहाँ पे डोरी डालने के लिए जाली बन गई है। तो यहाँ पे अब देखिए हम ऊपर की तरफ उल्टी उल्टी सिलाइयाँ बनाएंगे। तो चलिए हम बना लेते हैं यहाँ पे उल्टी उल्टी सिलाइयाँ। यहाँ पे उल्टी उल्टी सिलाइयाँ यहाँ पे हम चार सिलाइयाँ बनाएंगे। तो चलिए मैं चार सिलाइयाँ यहाँ पे बना लेती हूँ। दोनों तरफ की आठ सिलाइयाँ, यानी कि एक तरफ की हमारी इस तरह से चार लाइन। तो चलिए हम बनाते हैं इतना। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने यहाँ पे बना ली है पांच सिलाइयाँ। तो ये मैंने यहाँ पे पांच सिलाइयाँ बनाई हैं। देखिए एक दो तीन चार पाँच। यहाँ पे हम अगर आपको और भी सिलाई बनानी है तो यहाँ पे हम ऊपर की तरफ और भी बना सकते हैं। तो चलिए अब हम देखिए सारे फंदों को बंद कर देंगे। तो ये हमारी उल्टी तरफ है, फंदों को हम उल्टी तरफ से बंद करेंगे। तो आप यहाँ पे ब्लू कलर से भी बंद कर सकते हैं। मैं यहाँ पे ऑरेंज कलर से बंद करूँगी सारे फंदों को। ये देखिए इस तरह से दो फंदों को एक साथ बनाते हुए यहाँ पे मैं बंद कर दूँगी सारे फंदों को। यहाँ पे ब्लू कलर से भी हम सारे फंदों को बंद कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे ऑरेंज कलर को लगाते हुए सारे फंदों को बंद कर रही हूँ। ये देखिए, दो फंदों को हम एक साथ बना रहे हैं। दो फंदों को बनाते हैं, फिर एक फंदों को वापस उसी सिलाई में डालते हैं। इस तरह से हम सारे फंदों को बना रहे हैं। ये देखिए इस तरह से। तो चलिए हम पूरी सिलाई को बना लेते हैं, दो सारे फंदों को बंद कर देते हैं। ये देखिए, तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने सारे फंदों को बंद कर दिया है। तो यहाँ पे ये हमारा सॉक्स बुन गया है। तो देखिए अब हम इसकी सिलाई करेंगे। तो देखिए इस तरह से हम इसे अंदर की तरफ करेंगे। ये हमारी सीधी साइड है तो इसे हम अंदर की तरफ करेंगे और इसे हम यहाँ पे इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। तो ये हमने फोल्ड कर लिया और देखिए हमने वूल को कट करते हुए सुई में हमने वूल को लगा लिया है। तो देखिए पहले हम यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे और उसके बाद हम नीचे की सिलाई करेंगे। तो चलिए हम कर लेते हैं यहाँ से यहाँ तक। तो सिलाई हम दोनों तरफ से चैन लेते हुए करेंगे, बहुत ही आसान है। तो देखिए हम इस तरह से दोनों तरफ से चैन लेते हुए इसमें सिलाई कर रहे हैं। तो देखिए हमने यहाँ से यहाँ तक सिलाई कर ली। अब हम देखिए नीचे की तरफ की करते हैं। तो चलिए हम नीचे की तरफ भी कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने सॉक्स को सिलकर सीधा भी कर लिया है। तो कितना प्यारा सा सॉक्स हमारा बनके तैयार हुआ है। तो देखिए इसमें हम यहाँ पे डोरी भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं डोरी भी डालूंगी। तो देखिए कितना सुंदर सा और प्यारा सा सॉक्स हमारा बना है। बहुत ही आसान तरीके से मैंने इसे आपको बनाना बताया है। तो प्लीज़ आप बनाकर ज़रूर देखें एक बार। और आपको अगर हमारा सॉक्स पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और comment करके ज़रूर बताएं कि आपको ये बेबी सॉक्स कैसा लगा।